इस वीडियो में हम देखने वाले हैं computer के Most Important Questions. तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही साथ शेयर कर दीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, डीटीपी का पूरा नाम क्या है? तो यहाँ पर डीटीपी का पूरा नाम डेस्कटॉप पब्लिशिंग है। ये जो आप देख रहे हैं डेस्कटॉप पब्लिशिंग, ये जो है राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, डीटीपी से आप क्या समझते हैं? तो आप डीटीपी से क्या समझते हैं? ये एक डीटीपी जो है एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होता है, ठीक है। ये एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होता है जो डॉक्यूमेंट को पब्लिश करने के लिए प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा यहाँ पर, हाइपरलिंक से आप क्या समझते हैं? तो जो हाइपरलिंक होता है, हाइपरलिंक यहाँ पर किसी पेज या दस्तावेज को उसी अथवा किसी अन्य दस्तावेज से जोड़ना हाइपरलिंक कहलाता है। ये जो है क्या कहलाता है? हाइपरलिंक कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंटरनेट पर भेजे जाने वाले अपशब्द को हम क्या कहते हैं? तो इसे जो है हम क्या कहते हैं? फ्लेम, फ्लेम कहते हैं। नेक्स्ट है H T M L, H T M L का पूरा नाम लिखें। तो एच टी एम एल का पूरा नाम है hyper text markup language. Next question है यहाँ पर, नेक्स्ट है एनिमेशन से आप क्या समझते हैं? तो एनिमेशन जो होता है कई स्थिर चित्रों या डॉक्यूमेंट पेजों को एक एक करके तीव्रता से गुजारना, तीव्रता से गुजारना जिससे गतिशीलता का आभास हो, एनिमेशन कहते हैं। नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन है, सी डी रोम से आप क्या समझते हैं? इसका आंसर होगा, यह एक ऐसी स्टोरेज डिस्क होती है जिस पर सिर्फ एक बार लिखा परंतु बार-बार पढ़ा जा सकता है। नेक्स्ट है, सी डी रोम का पूरा नाम लिखें। क्वेश्चन नंबर एट इम्पोर्टेंट है, ये काफ़ी इम्पोर्टेंट है। सी डी रोम का पूरा नाम लिखें। तो यहाँ पर सी डी रोम का पूरा नाम compact disc read only memory हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर क्वेश्चन नंबर नाइन, क्वेश्चन नंबर नाइन है, डीवीडी का पूरा नाम क्या है? Digital versatile disc, right answer हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर टेन, डेस्कटॉप क्या होता है? तो डेस्कटॉप क्या होता है? क्वेश्चन नंबर टेन है, डेस्कटॉप क्या होता है? डेस्कटॉप कंप्यूटर स्क्रीन होता है जो कंप्यूटर के चालू करने के पश्चात दिखाई देता है।